Hind everyone, you're most welcome in your channel ARMY BOYS GYAN SAGAR. Again आज के वीडियो में हम लोग आर्म्ड फोर्स का मॉडल पेपर टू करेंगे, ठीक है। जैसे कि हमने पहला मॉडल पेपर कर लिया, अब हम लोग दूसरा मॉडल पेपर करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहला क्वेश्चन, उस पहला मॉडल पेपर में मैंने कहा था कि आपको आर्मी कमांड लर्न करना होगा। बताइए हाउ मेनी आर्मी कमांड्स, छः, सात, आठ या डी नन। इसका जो राइट आंसर है मैंने उस वीडियो में भी बताया था, बट इसमें आपको मैं वो भी बताऊंगा क्या क्या कमांड है, उसका headquarter. How many army commands, there are seven army commands, ठीक है। और क्या क्या है चलिए देखते हैं, आप ये पढ़िए, ठीक है। वेस्टर्न कमांड चंडीगढ़, चंडीगढ़ भी है या फिर आपको यहाँ चंडी मंदिर भी बोलोगे तो भी सही है, ठीक है। फिर northern command Udhampur, army training command Shimla, southern western command Jaipur में है, eastern command Kolkata, southern command यानी कि दक्षिण कमांड पुणे में है, central command is Lucknow. I hope ये सात कमांड आर्मी का आपको एज it याद करना है, प्लस हेडक्वार्टर भी, ओके, जो भी C CERTIFICATE वाले हैं। नेक्स्ट इसी तरह हम लोग ना आज एयरफोर्स वाला को भी देखना होगा। आपसे ये पूछेगा how many air force command, बताइए एयरफोर्स के कितने कमांड है। जो आर्मी का आर्मी विंग के हैं उनको तो आर्मी का याद करना ही है, बट एयरफोर्स का भी पता होना चाहिए। सिक्स, सेवन, एट या डी नन, इसका भी राइट आंसर है सेवन। एयरफोर्स का भी सात ही कमांड है, ठीक है। और क्या क्या कमांड है आइए देखते हैं। आपको अगर याद कर सकते हो तो आप याद कीजिएगा, अदरवाइज क्या कमांड है क्या हेडक्वार्टर है ये इंपॉर्टेंट नहीं है एयरफोर्स का। जो आर्मी विंग है उनके लिए आर्मी का कमांड इंपॉर्टेंट है। सो एयरफोर्स का आप लोग पढ़ लीजिएगा। जैसे ईस्टर्न एयर कमांड शिलोंग में है, सदर्न वेस्टर्न कमांड गांधीनगर में है, सदर्न एयर कमांड तिरुवनंतपुरम में, वेस्टर्न कमांड न्यू दिल्ली में है, सेंट्रल कमांड इलाहाबाद में है। अब दो तो फंक्शनल कमांड है, एक है मेंटेनेंस कमांड नागपुर में और ट्रेनिंग कमांड बेंगलोर में। आपसे पूछ सकता है एयरफोर्स का ट्रेनिंग कमांड कहाँ पर है, वो है बेंगलोर में, ठीक है। नेक्स्ट आइए देखते हैं नेवी का। अब बताइए how many navy commands, option A दो, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी चार, ऑप्शन डी है सात। ओके, बताइए नेवी के कितने कमांड्स हैं। तो नेवी के टोटल तीन कमांड है, ठीक है। क्या क्या कमांड है, आ, ईस्टर्न कमांड विशाखापट्टनम में है, वेस्टर्न कमांड मुंबई में है, सदर्न कमांड कोची में है। तीन ही को नेवी का कमांड है, ठीक है। आई होप क्लियर हो गया होगा। आर्मी का सात, एयरफोर्स का भी सात, नेवी का तीन कमांड। ओके, नेक्स्ट हम लोग फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। Armed force comes under which minister. Armed force किस मंत्रालय के अंदर में आता है, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ए सर्टिफिकेट बी में बी में पूछा गया है ये। बताइए, ministry of external affairs, ministry of wars, ministry of defence या ministry of sports. So armed force में क्या है? आर्मी है, एयरफोर्स और नेवी, तो ऑब्वियसली ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर ही आएगा। और कौन है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का हेड? श्री राजनाथ सिंह, ये भी आपको याद रखना है। क्लियर हो गया? नेक्स्ट है fifth number, who is the supreme commander? Bharat का सुप्रीम कमांडर कौन है? President, prime minister, CDS या army general. So right answer है प्रेसिडेंट। जो राष्ट्रपति होती हैं वो भारत का सर्वोच्च कमांडर होता है, ठीक है। और पूछ सकता है कौन है राष्ट्रपति, आपको पता है श्रीमती द्रौपदी मुर्मू। नेक्स्ट है six number, which of the following is a gallantry award other than in the face of enemy. Question को ध्यान से पढ़िए, कौन सा गैलेंट्री अवार्ड है जो other than the face of enemy, enemy मतलब शत्रु के ऑप्शंस में कौन सा वीरता पुरस्कार दिया जाता। जब आप एनिमी से फाइटिंग नहीं कर रहे हो उस समय आप अगर कुछ काम करते हो तो आपको क्या प्राइज़ मिलेगा? M V C, V C, Shaurya Chakra या D mention in dispatches. So right answer है सी, शौर्य चक्र, ठीक है। अगर आप एनिमी के साथ फाइटिंग करते हो तो आपको प्राइज़ मिलता है तीन को, पीवीसी, एमवीसी और एक होता है वीसी, वीर चक्र। उसके अलावा आप जब वॉर टाइम होता है ना, पीस टाइम में, पीस टाइम में भी तीन मिलता है, अशोक चक्र, शौर्य चक्र एंड कीर्ति चक्र, ठीक है। नेक्स्ट है seven number, dash is a non gallantry award, एक गैर वीरता पुरस्कार है, एम वी सी, वी सी, सेना मेडल या पद्मश्री। दो तरह के मेडल मिलते हैं इंडिया में, एक होता है गैलेंट्री अवार्ड जो आर्मी पर्सनल को मिलता है और एक होता है नॉन गैलेंट्री अवार्ड जो सिविलियन को मिलता है। बताइए क्या है इनमें से? वो है जो option D, Padmashri is a non gallantry award, ठीक है, जो इंडिया के सिविलियन को मिलता है। नेक्स्ट है एट नंबर, देखते हैं हम लोग क्या है, highest peace time gallantry award, सर्वोच्च गैर वीरता पुरस्कार। बताइए एम वी सी, वी सी, सेना मेडल, अशोक चक्र। इसका जो राइट आंसर है डी, अशोक चक्र। देखो गैलेंट्री अवार्ड जो ये वर्ड है ना, ये दो तरीके के होते हैं गैलेंट्री अवार्ड, एक होता है वॉर टाइम गैलेंट्री अवार्ड और एक होता है पीस टाइम गैलेंट्री अवार्ड, ठीक है। वॉर टाइम में तीन गो अवार्ड मिलता है, एक होता है पीवीसी, एमवीसी और एक होता है वीसी। वहीं पीस टाइम में भी तीन गो मिलता है, एक तो अशोक चक्र हो गया, अशोक चक्र, फिर शौर्य चक्र, फिर तीसरा है तो आपका कीर्ति चक्र। क्लियर हो गया? ये तीन अवार्ड मिलते हैं पीस टाइम में। आई होप आपको पूरा क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, एट नंबर, ओके ये सेम क्वेश्चन बताइए। Highest peace time gallantry award क्या है? अभी हमने पढ़ा अशोक चक्र। दस number, who was our first CDS? Bharat के पहले सीडीएस का नाम क्या था? जनरल बिपिन शर्मा, नाम ध्यान से पढ़िए, बिपिन शर्मा, जनरल मनोज पांडे, जनरल बिपिन रावत या जन, general lieutenant general Bipin Rawat. Right answer है ऑप्शन सी, जनरल बिपिन रावत। ना लेफ्टिनेंट जनरल ना जनरल बिपिन शर्मा, नाम ध्यान से देना है, general Bipin Rawat. Eleven number, which of the following is not a short service commission in the Indian army? निम्नलिखित में कौन सा शॉर्ट सर्विस कमीशन नहीं है? NCC special entry, tech entry, ten plus two T S entry या law graduate entry. So right answer है ten plus two T S entry. ये एक शॉर्ट सर्विस कमीशन नहीं है, इसमें ten plus two, T S entry के थ्रू आप जाओगे तो आपको क्या होगा, आपको ना परमानेंट कमीशन मिलता है, जैसे एनडीए हो गया, आईएमए के थ्रू जो जाते हो, ठीक है, क्लियर हो गया। नेक्स्ट है, आ, आ, एक वीडियो में मैं बताऊंगा ten plus two T S entry क्या है। Dash scheme is not for women in army. निम्नलिखित में कौन सा योजना आर्मी में वुमेन के लिए नहीं है? ठीक है, गर्ल्स के लिए कौन सा नहीं है बताइए। A NCC स्पेशल एंट्री या स्टाफ सिलेक्शन कमीशन या टेन प्लस टू टी एस या टी जी सी। सो इसमें और एक ऑप्शन मैं दे देता हूँ, E number, C and D both. So इसका जो राइट आंसर होगा ना option E, C and D. जो आपको ये दिख रहा है ना ten plus two T S entry, ये भी ओनली फॉर मैन के लिए है, ठीक है। और T G C technical graduate entry, this is also for man. Okay, clear हो गया। नेक्स्ट है thirteen number, age criteria for soldier G D in army. एक सोल्जर जीडी के लिए कितना एज होना चाहिए, मतलब अग्निवीर, अग्निवीर में एज क्या है, एज लिमिट सबको पता है ना। अग्निवीर जाने के लिए आपका एज अट्ठारह साल होना चाहिए, अट्ठारह से तेईस तक हो गया, इक्कीस नहीं अट्ठारह से तेईस हो गया अभी तो। ओके, आई होप आपको क्लियर हो गया। अगर अठारह से तेईस के बीच में हो तो आप आर्मी जीडी में जा सकते हो अग्निवीर। एंड नेक्स्ट है एम एच रिप्रेजेंट। एम एच क्या बताता है, मोटार या महाराष्ट्र मिलिट्री हॉस्पिटल या D none of the above. Option C military hospital, ठीक है, आर्मी में M H is military hospital. Next is fifteen number, who supplies ration to the Indian army. Indian army को राशन कौन पहुंचाता? A S C, C S D, A O C, A D S C. I hope आपको ये सब का फुल फॉर्म पता होगा। मैंने पिछले वीडियो में मॉडल पेपर वन, आपने अगर नहीं देखा मॉडल पेपर वन, सो आप जाके देख लीजिएगा, उसमें मैंने बताया है इसका फुल फॉर्म वेरी इंपॉर्टेंट है। ये फुल फॉर्म आपसे पूछेगा ही आर्म्ड फोर्स में। अगर आपको तीस, बीस से तीस नंबर चाहिए तो ये आपको करना ही होगा। सो इसका राइट आंसर है option A, army service corps. A S C का फुल फॉर्म है आर्मी सर्विस कॉर्प्स, ठीक है। उसमें आ, इनका काम होता है आर्मी को राशन पहुंचाना, जैसे ड्राई फ्रूट हो गया, राइस, वीट हो गया, आ, ये सब जो ड्राई वाले होते हैं वो सब भी होता है। फ्रेश फ्रूट में वेजिटेबल, मीट हो गया, मिल्क, ये सब भी पहुंचाया जाता है, ठीक है। और ए ओ सी का फुल फॉर्म होता है army service corps, A D C army dental corps. Next है सिक्सटीन नंबर देखते हैं, highest rank of Indian army. Indian army का सर्वोच्च पुरस्कार क्या है? General, lieutenant general, air chief marshal, admiral, जो भी सबको पता है जनरल। अभी प्रेजेंट में इंडिया के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन है बता सकते हो? ये भी आपसे पूछेगा, याद कर लीजिएगा, जनरल उपेंद्र द्विवेदी, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग सेवनटीन नंबर देखते हैं। सेवनटीन नंबर क्या है? Highest rank of Indian air force. Air force का हाईएस्ट रैंक क्या है? General, air marshal, air chief marshal या एडमिरल। राइट आंसर है option C air chief marshal. अभी प्रेजेंट में कौन है? Air chief marshal Amarpal Singh, जो भी हा, हाल ही में बने हैं। Eighteen number, highest rank of Indian navy. Indian navy का हाईएस्ट रैंक क्या है? General, air marshal, air chief marshal या एडमिरल। सो राइट आंसर है ऑप्शन डी एडमिरल, ठीक है। इंडियन नेवी का, आर्मी का जनरल, एयरफोर्स का एयर चीफ मार्शल और नेवी का एडमिरल। क्लियर हो गया। अब नाइनटीन नंबर देखते हैं क्या है। What is the rank of Indian army in the world? दुनिया में भारत के आर्मी कितने नंबर पर है? एक, दो, तीन या चार। भारत का आर्मी का रैंक कितना है? ऑप्शन डी फोर, ठीक है। पहले है यूएसए, फिर आर, आ, फिर रसिया, फिर चाइना, फिर फोर्थ में इंडिया। नेक्स्ट है ट्वेंटी, एयरफोर्स का रैंक बताइए पूरे भारत में, चार, पाँच, छः या सात। आ, अगर ना आ, एक ऑप्शन इसमें और भी ऐड कर सकते हो, इसका आंसर आप अगर गूगल में सर्च करोगे तो कोई थ्री थर्ड बताते हैं, कोई फोर्थ बता रहे हैं, और अगर बुक में देखोगे तो फिफ्थ लिखा हुआ है। सो, इसका जो स्टिल ना India's rank would be fourth, ठीक है। इंडिया का रैंक फोर्थ है एयरफोर्स में, और किसी किसी साइट में थ्री भी दिखा रहे हैं, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना, फोर आप लिख सकते हो, ठीक है। Next twenty one number, what is the rank of Indian navy in the world? दुनिया में भारत के नेवी कितने नंबर पे है? चार, पाँच, छः या सात। इसका कंफर्म है डी सेवन नंबर पे है, ठीक है। आर्मी है चार नंबर पे, नेवी है सात नंबर पे, और एयरफोर्स का चार, चार ही आप अभी, अभी रखिए याद। और अगर कुछ और अपडेट होता है कि कहीं से ऑफिशियली पता चलता है कितना, तो मैं आपको बता दूंगा एयरफोर्स का रैंक कितना है, ठीक है। नेक्स्ट है twenty two number, who was the first C D S? First C D S कौन थे? बिपिन शर्मा, जनरल मनोज पांडे, जनरल बिपिन रावत या lieutenant general Bipin Rawat? General Bipin Rawat first C D S. और अभी के सी डी एस कौन है? जनरल अनिल चौहान, याद रखना होगा करंट में जनरल अनिल चौहान। नेक्स्ट है twenty three number, where is the headquarter of western command? Western command का हेडक्वार्टर कहाँ है, ये भी पूछेगा। मैंने आपको कहा ना भारत वेस्टर्न कमांड ये आर्मी का ही पूछा है, ठीक है। आपको अगर आप आर्मी विंग से हो, आर्मी के जितने कमांड है उसका हेडक्वार्टर है, रट लीजिए। वेस्टर्न कमांड का हेडक्वार्टर कहाँ है? ऑप्शन सी चंडीगढ़। चंडीगढ़ भी लिखा रह सकता है या फिर चंडी मंदिर भी लिखा रहेगा, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। चंडीगढ़ से पाँच किलोमीटर दूर है चंडी मंदिर, ठीक है, वहीं पर है वेस्टर्न कमांड का हेडक्वार्टर। कंफ्यूज नहीं होना, चंडी मंदिर भी बोल बोल सकते हो, चंडीगढ़ भी, दोनों सही है। क्लियर हो गया। नेक्स्ट है twenty four number, what is the length of the coast line of India? समुद्री सीमा। आपने भारत का मैप तो देखा ही होगा, ऐसे करके है जो ये पूरा आपका जो समुद्र में लगता हुआ है ना, ये टोटल कितना लंबा है यही पूछा है। जो यहाँ से समुद्र से लग रहा है, यहाँ से लेके यहाँ तक, ये टोटल आपका है ऑप्शन बी सात हज़ार पाँच सौ किलोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट है twenty fifth number, there are dash rifle companies in the infantry battalion. एक इन्फेंट्री बटालियन में कितने राइफल कंपनियां होती है, ये मैं फर्स्ट मॉडल पेपर में भी बताया हूँ, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसलिए, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। सात, छः, पाँच या चार, राइट आंसर है ऑप्शन डी चार, ठीक है। एंड सेकंड मॉडल पेपर भी कंप्लीट हो गया, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन। नेक्स्ट इसका और एक मॉडल पेपर हम लोग करेंगे, थर्ड मॉडल पेपर, जिसमें भी ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन रहेंगे। और आप अगर ये तीन गो मॉडल पेपर कर लोगे आर्म्ड फोर्स का, तो आपको ना और कुछ एक्स्ट्रा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, इसी से क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। एंड इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा, आप ये इंश्योर कर, मैं इंश्योर कर सकता हूँ आपको, ओके। आप इस सबको देखोगे तो भी आपको याद हो जाएगा, आपको ज़्यादा लिखना भी नहीं है, आपको पढ़ना भी नहीं है। एक बार अगर क्लास को देख लोगे खाते हुए, चलते हुए, हेडफोन लगा के, तो ये याद हो जाएगा आपको, ठीक है। Thanks for watching, जय हिंद टू एवरीवन।